ये निश्चित तौर पर मतलब ये कहा जाएगा भारत रत्न देना अच्छी बात है, उनको दिया गया, उनको पहले भी मिलना चाहिए था, लेकिन ये टाइमिंग जो है ये बड़ा महत्वपूर्ण है और इसके लिए जाहिर सी बात है कि उसमें पॉलिटिकली और बहुत चीज़ें जो है जो कि
बीजेपी जो आपका पोल आने वाला है उसको समझ चुकी थी और कहीं ना कहीं एक लॉस हो रहा था बीजेपी को उत्तर प्रदेश में और उस लॉस की क्षतिपूर्ति हो रही है और किसानों के लेवल में पूरे देश में बीजेपी को फायदा होगा क्योंकि किसानों के बड़े नेता थे। जाटों में भी उत्तर प्रदेश के अलावा दूसरे राज्यों में भी जाट है, तो मुझको लगता है कि इस कैलकुलेशन से फायदेमंद है। निश्चित रूप से बड़े शख्सियत थे, चाहे नरसिम्हा राव की बात हो चाहे चौधरी चरण सिंह की बात हो, लेकिन राजनीतिक रूप से भी एक।
पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की घोषणा हुई। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया और जयंत चौधरी ने उस ट्वीट पर लिखा, दिल जीत लिया। ये चर्चा ऐसे समय में हो रही है जब आरएलडी के एनडीए के साथ जाने की बात लगभग पक्की हो चुकी है और इस बात के संकेत खुद जयंत चौधरी ने दे दिए हैं। नमस्कार, UP Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं शिल्पी सेन। हम हैं यूपी के विधान भवन में, देश का सबसे बड़ा सूबा और उसमें जनप्रतिनिधियों की आवाज बुलंद इसी इमारत से होती है और इसमें पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की ये प्रतिमा है। आमतौर पर हर सत्र से पहले समाजवादी पार्टी के विधायक खासतौर पर यहाँ धरना प्रदर्शन करते नजर आते हैं, लेकिन इस बार हम लोग यहाँ हैं क्योंकि पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की घोषणा मोदी सरकार ने की है और उससे उत्तर प्रदेश की राजनीति बदली हुई नजर आ रही है और आगे इसके बदलने के संकेत भी मिल रहे हैं। चर्चा में हमारे साथ शामिल होंगे वरिष्ठ पत्रकार विजय शंकर पंकज जी, शिवशरण जी, नीरज श्रीवास्तव जी और नवलकांत सिन्हा जी। तो सबसे पहले, क्योंकि चौधरी चरण सिंह जी के समय को आपने देखा होगा, पंकज जी, जिस तरह से ये आज घोषणा हुई है, एक तो उनकी जो शख्सियत है उसके बारे में आप क्या कहेंगे, क्योंकि किसानों के मसीहा कहा जाता है और किसान को राजनीति के केंद्र में लाने वाले एक तरह से समझे जाते हैं।
भाजपा की रणनीति के तहत जयंत चौधरी अब उतने प्रासंगिक नहीं रह गए जब चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न की उपाधि दे दी गई। पश्चिमी उत्तर प्रदेश एकदम साफ हो गया, भाजपा के लिए रास्ता एकदम साफ हो गया, क्लियर। जयंत चौधरी को आना तो अब मजबूरी है कि उनके दादा को और भारत रत्न दिया गया। और किसान नेता ही नहीं, चौधरी चरण सिंह जाट जरूर थे, लेकिन पूरब के यादव बेल्ट पर भी उनका उतना ही प्रभाव था। मैंने उनके उस जीवन काल में उसकी राजनीति को देखा है। हमने भारतीय क्रांति दल से बीकेडी जब बनाया और रालोद तक चौधरी चरण सिंह और मुलायम और अजीत सिंह की लड़ाई को भी हमने देखा है। लेकिन चौधरी चरण सिंह की शख्सियत एक अजीब थी। किसान की राजनीति में, भारतीय राजनीति में किसानों की समस्याओं को लेकर जितना मुखर चौधरी चरण सिंह था और जितनी जानकारी थी उनको आंकड़े बिल्कुल इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट रहे और उनको आंकड़े भारतीय कृषि के उनके जवान पर होते थे और कई जगह भाषण देते थे। तो तब मैं जर्नलिज्म में इस तरह के आंकड़ों का बहुत महत्व नहीं होता था, लेकिन चौधरी सिंह जैसे जानते थे कि खेती एक पौधा रोपा जाता है उससे कितने दाने निकलते हैं, चौधरी चरण सिंह जानते थे और सब बताते थे अपने भाषण में तहसीलदार। और चौधरी चरण सिंह कांग्रेस से हटने के बाद कांग्रेस में उन्होंने पहली बार चंद्रभान गुप्ता को हटा करके मुख्यमंत्री बने, तब दल बदल विधेयक कानून नहीं था। उसके बाद उन्होंने भारतीय क्रांति दल की स्थापना की, फिर चीफ मिनिस्टर, दो बार चीफ मिनिस्टर रहे उत्तर प्रदेश में। और जाट और यादव अलग नहीं माना जाता था। मैं जानता हूं।
बिल्कुल बिल्कुल इस पर चर्चा करेंगे क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति और देश की राजनीति में अहम योगदान रहा है। लेकिन सबसे पहले उस बात पर आएंगे कि रास्ता साफ हो गया, पंकज जी कह रहे हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रास्ता साफ हो गया, क्या कहेंगे?
देखिए, पहले तो मैं कहूंगा कि UP Tak ने दिल जीत लिया है, क्योंकि जहां आप लोग हमको लेके आए, ये प्रतिमा जो है 1990 में, 26 मई 1990 में जब उनकी पुण्यतिथि थी तब मुलायम सिंह यादव ने स्थापित की। अजीत सिंह भी इस कार्यक्रम में अतिथि के रूप में आए थे और वो दौर था जब अयोध्या आंदोलन चल रहा था। लेकिन चरण सिंह का व्यक्तित्व जिस तरह से समय आकलन हो रहा है उस तरह से नहीं होना चाहिए, क्योंकि चरण सिंह वो नेता रहे हैं जिनका देश की आज़ादी में बड़ा योगदान था। उन्होंने आंदोलन किया, दो दो बार उनको सजाएं हुई और जेल गए। और आज भी देखिए ना कि आप चाहे उत्तर प्रदेश में यहाँ मुलायम सिंह का आपने जिक्र किया, समाजवादी पार्टी का, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे राष्ट्रीय जनता दल हो, चाहे जनता दल यूनाइटेड हो, चाहे बीजू जनता दल हो, चाहे चौटाला का दल हो, तमाम ऐसे दल है। या वो चौधरी चरण सिंह के ने जो संगठन खड़ा किया था वहां से निकले हुए संगठन है। तो निश्चित रूप से अगर आप चौधरी चरण सिंह की बात कर रही है भारत रत्न के लिहाज से, तो इस लिहाज से बात की जानी चाहिए कि एक ऐसा नेता जो कि किसान नेता था, वो जो किसानों की, जो आम लोगों की चीजों को समझता था, एक ऐसा नेता खड़ा हुआ उसको दिया जाना निश्चित रूप से बहुत अच्छा है। लेकिन अगर उसको केवल इस आधार पर जोड़ा जाए कि किसी जाट को जो है भारत रत्न दे दिया गया और जाटों के वोट मिलेंगे,
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कोई सोच रहा है कि किसी जाट को दिया गया तो जाट वोट की बात है, क्योंकि चौधरी चरण सिंह जी की शख्सियत बहुत बड़ी शख्सियत है।
नहीं, शिल्पी जी, मैं आप अपनी और आपकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं कि पॉलिटिक्स में जो चीजें हैं वहां पे आकर
लेकिन उसके लेकिन रास्ता तो साफ हो गया ना, पंकज जी ने
जी बिल्कुल बिल्कुल, रास्ता साफ हो गया, लेकिन कैलकुलेट उसी तरह से किया जाता है। राजनीति में चीजों को वोटों के लिहाज से जरूर देखा जाता है।
बिल्कुल वोटों के लिहाज से देखा जाता है और शायद ये एक तरह से जरूरी भी है नीरज जी, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और वो भी टाइमिंग ऐसी है, हालांकि इस पर किसी को शक नहीं है कि चौधरी चरण सिंह जी का जो योगदान रहा है, लेकिन जयंत चौधरी के बार बार एनडीए के करीब आने की बात लगातार चल रही थी, एक तरह से बस औपचारिक मुहर ही बाकी थी। और अभी जो बात उन्होंने मीडिया से की है उसमें उन्होंने कह भी दिया है कि किस मुंह से मना करूं आपके सवाल के जवाब में, मीडिया पर्सन को कहा है जब ये बात हुई कि आप साथ जाएंगे कि नहीं। आपको लगता है जो पंकज जी कह रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रास्ता साफ हो गया?
जी बिल्कुल, और हमारे ख्याल से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ऐसे नेता हैं जो कि लगातार इस बात पर रहते हैं कि चुनाव कैसे हम जीतें, और इसलिए उन्होंने ये एक कदम जो आज उठाया है, क्योंकि देखिए निश्चित तौर पर पश्चिमी यूपी में दिक्कतें थी, जाट नाराज थे, अभी जैसे धरना भी हुआ, प्रदर्शन आपको पता है, महिला पहलवानों का भी रहा और चीजें रही, तो आरजे इनको लेने के लिए कैसे हम वो करें, उसके लिए ये था कि भाई चलिए आपको यहाँ पर हमें मंत्री पद भी मिल जाएगा जयंत चौधरी को, और साथ में एक सम्मानजनक उसमें तरीके से मिलने के लिए।
बिल्कुल, RLD काफी समय से, जयंत चौधरी खुद इसको काफी समय से मांग कर रहे थे।
जी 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 बिल्कुल, और इसीलिए ऐसे समय पर दिया जाना ये निश्चित तौर पर मतलब ये कहा जाएगा भारत रत्न देना अच्छी बात है, उनको दिया गया, उनको पहले भी मिलना चाहिए था, लेकिन ये टाइमिंग जो है ये बड़ा महत्वपूर्ण है और इसके लिए जाहिर सी बात है कि उसमें पॉलिटिकली और बहुत चीजें जो है जो कि बिल्कुल।
बिल्कुल, राजनीति में टाइमिंग बहुत महत्वपूर्ण होती है और भले ही चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न मिलना चाहिए, इस बात का सभी समर्थन करें, लेकिन टाइमिंग बहुत महत्वपूर्ण है अगर देखा जाए, क्योंकि अब इस बात की चर्चा हो रही है। अखिलेश यादव ने कहा कि सुलझे हुए नेता हैं, पढ़े लिखे नेता हैं जयंत चौधरी, तो किसानों की लड़ाई को कमजोर नहीं होने देंगे। तो किसानों की मसीहा को जिन्होंने भारत रत्न दिया, उनके साथ जाकर ही ये लड़ाई तो मजबूत हो सकती है, ये भी इंटरप्रिटेशन हो सकता है क्या?
बिल्कुल, देखिए जहां तक टाइमिंग की बात है, टाइमिंग तो जब यूपीए सरकार में चौधरी अजीत सिंह केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे, उस समय भी, उस दौर में भी भारत के जितने भी किसानों से जुड़े हुए पार्टियां थी, सबने भारत रत्न की मांग किया था कि चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न दिया जाए। और लंबे समय तक सत्ता में भी रहे इनके जयंत चौधरी के पिता, लेकिन वो मांग पूरी नहीं हो पाई। और ये दिल जीतने की बात है तो दिल तो किसानों का जीता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज, ये आम किसानों का। आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश क्या कहीं भी जाएंगे, आम किसान चाहे वो साउथ का ही क्यों ना रहा हो, क्योंकि जब राजनीति उन्होंने किसानों की शुरू की थी इस देश में, तो उन्होंने उत्तर भारत के साथ साथ पश्चिम में भी के भी किसान संगठनों से सीधे जुड़े रहे और किसानों के हित में बात उठाई। तो उपयुक्त समय में निर्णय लेना ये नरेंद्र मोदी जी को आता है।
बिल्कुल, ये बात प्रधानमंत्री जी के बारे में कही जाती है सर, लेकिन जिस तरह से उत्तर प्रदेश की अगर हम राजनीति के खासतौर पर बात करें, क्योंकि इंडिया को, गठबंधन को आपको लगता है कि झटका तो लगा ही है?
इंडी गठबंधन
इस घोषणा से नहीं, लेकिन इसके बाद के जो झटका है, इसके बाद का जो असर है,
वो तो मोदी की रणनीति का हिस्सा है। इंडी गठबंधन बना ही नहीं कि टूटना शुरू हो गया। और उसके दो मूल, नीतीश कुमार, शुरुआत उन्होंने की, वहीं उन्होंने ही पहले तोड़ा। चंद्रबाबू नायडू भी अभी आ रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू भी बहुत मोदी के खिलाफ चल रहे थे, वो भी आ रहे हैं। और मोदी ने इस तीन घोषणाओं से एक बहुत बड़ा बात है कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक, दक्षिण में जो बीजेपी कमजोर है उन्होंने आंध्रा में अपनी जड़ जमा ली।
बिल्कुल बिल्कुल, ये
नरसिंह राव का नाम जो है, एक ऐसे देश के प्रधानमंत्री रहे जो भारत की आर्थिक स्थिति आज विश्व भर में जितनी मजबूत है वो उसको उसका श्रेय जाना चाहिए तो नरसिंहा राव है। वो बहुत कम पॉलिटिकली वो बहुत ये साउंड नहीं थे, लेकिन उन्होंने जो उनकी विद्वता थी, 17 भाषाओं के जानकार, ऐसा प्रधानमंत्री देश को मिला। और आर्थिक उदारीकरण भारत का की शुरुआत उन्होंने की। आज भारत की जो मजबूती है आर्थिक रूप से वो नरसिंह राव, और नरसिंह राव का मतलब कि आंध्रा में भाजपा की मजबूती।
बिल्कुल आंध्रा में भाजपा की मजबूती, लेकिन उत्तर प्रदेश में अगर बात की जाए तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश को साधने में, क्योंकि जो डील हो रही थी जिसकी चर्चा बार बार हो रही है कि 2 सीट बागपत और बिजनौर की बात हुई थी, मंत्री पद की केंद्र में बात हुई थी, उत्तर प्रदेश में मंत्री पद की, अब कहीं ना कहीं दबाव जयंत चौधरी पर तो होगा इस बात का, क्योंकि इतना बड़ा तोहफा मिल गया।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए, अगर हम पिछले चुनाव की बात करें तो कई सीटों पर रहा जिसमें मतलब जीत हार का अंतर 10,000 के भी नीचे था। तो अगर इंडिया गठबंधन के साथ जयंत चौधरी चले जाते तो मुश्किल होती वहां भाजपा को, लेकिन अब चूंकि वहां पे रहेगा आरएलडी का साथ और भी चीजें रहेंगी, तो अब वो जो प्लस होगा तो जाहिर सी बात है सीटों पर बहुत असर पड़ेगा। पश्चिमी यूपी के 2 दर्जन से अधिक सीटें हैं जिसपे अब उनका प्रभाव काफी पड़ेगा।
बिल्कुल, अगर समीकरण की बात की जाए, जिस तरह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक समीकरण जातियों का रहता है, उसके लिहाज से आरएलडी बहुत महत्वपूर्ण थी, वो सब जानते हैं। आपको लगता है कि अब कहीं ना कहीं उन सॉफ्ट कॉर्नर जो एक तरह से आरएलडी के कार्यकर्ताओं के मन में है, जो वहां के किसानों के मन में, जो चौधरी साहब को बहुत मानते हैं, एक तरह से उसमें
शिल्पी जी, आपके चैनल ने कल एक बहुत बड़ा पोल कराया था और उस पोल में भी कल था, मैंने कल यही सवाल उठाया था कि ये जो आप आंकड़े दे रहे हैं 71-72 सीटें बीजेपी को उत्तर प्रदेश में, तो क्या इसमें आरएलडी कहाँ पे है? तो मुझे बताया गया कि नहीं, आरएलडी जब जो हुआ था तब उस समय उसको विपक्ष में ही रखा था। तो मैंने यही कहा था कि लगता है कि जो आपका अभी आएगा पोल, चूंकि दोपहर में बात हो रही थी, तो हमको लगता है कि जो बीजेपी जो आपका पोल आने वाला है उसको समझ चुकी थी और कहीं ना कहीं एक लॉस हो रहा था बीजेपी को उत्तर प्रदेश में, और उस लॉस की क्षतिपूर्ति हो रही है। और किसानों के लेवल में पूरे देश में बीजेपी को फायदा होगा, क्योंकि किसानों के बड़े नेता थे, जाटों में भी उत्तर प्रदेश के अलावा दूसरे राज्यों में भी जाट है, तो मुझको लगता है कि इस कैलकुलेशन से फायदेमंद है। निश्चित रूप से बड़े शख्सियत थे, चाहे नरसिम्हा राव की बात हो चाहे चौधरी चरण सिंह की बात हो, लेकिन राजनीतिक रूप से भी एक अच्छा।
राजनीतिक रूप से सपा के लिए कितना बड़ा झटका?
निश्चित तौर पर बहुत बड़ा झटका है, चूंकि अभी चुनाव के पहले जिस तरह की तैयारियां थीं कांग्रेस, सपा, आरएलडी को लेकर के, अब वो जाहिर सी बात है कि वो छिन्न भिन्न हो गया है और ऐसे में सपा और कांग्रेस को अब ये सोचना होगा कि आगे क्या करते हैं रणनीति में।
सपा के लिए सर कितना बड़ा झटका आपसे भी सर?
सपा तो अपना और रिकॉर्ड तोड़ने जा रही है। जो 5 सीटें थी कहाँ पहुँच, कहाँ श्री गणेश करेंगे ये नहीं समझ में आएगा उनको।
सर आखिरी सवाल, बीजेपी के लिए लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में मिशन 80 जो लेकर चल रहे हैं, मिशन 80 नहीं तो लेकिन उसमें कुछ बढ़त तो इस फैसले से भी हो ही सकती।
कम से कम 10 से 12 सीटें जो आंकलन चल रहा है वो तो सामान्य तौर पर हो गया, और 70 प्लस 75 प्लस यदि बीजेपी जाती है तो उसको कोई रोक नहीं सकता।
तो ये यहाँ के वरिष्ठ पत्रकारों की राय है जो राजनीति को देखते हैं, उस पर अपनी कलम चलाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने का फैसला किया गया है, उसकी घोषणा की गई है, उसके बाद उत्तर प्रदेश की राजनीति में बदलाव बिल्कुल साफ है। और ये जो बदलाव है, ये जो राज्यसभा के चुनाव है, चाहे वो लोकसभा के चुनाव है, उन सब में बिल्कुल साफ दिख जाएगा। निश्चित रूप से ये एक बात हुई है क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश मजबूत करना बीजेपी के लिए भी बहुत जरूरी था और ऐसे समय में इस फैसले को इस नजर से भी देखा जा सकता है। तो जैसे जयंत चौधरी ने कहा दिल जीत लिया, तो बीजेपी के कार्यकर्ता भी लगातार कहते हैं और कह सकते हैं कि एक ही दिल है, कितनी बार जीतेंगे, और इसका असर आगे आने वाले 2024 के चुनाव में भी दिखाई पड़ सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट गौरव गुप्ता के साथ शिल्पी सेन, लखनऊ।